Google Pixel XL2 की कुछ इमेजेस लीक होकर आई है, जहां हमें ये पता चलता है कि इस डिवाइस में हमें देखने को मिल सकता है बेजललेस स्क्रीन। मोटोरोला की अपकमिंग फोन Moto X4 में हमें देखने को मिल सकता है dual rear cameras. Sony Xperia XZ1 शायद हमें लेटेस्ट अपकमिंग एंड्रॉइड 8.0 में देखने को मिल सकती है। बहुत जल्द हमें इंटेल कोर i9 processor हमें लैपटॉप्स में देखने को मिल सकते हैं। LG की अपकमिंग फोन V30 में हमें देखने को मिल सकती है डुअल रियर कैमरास और ग्लास बैक पैनल। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल और आप देख रहे हैं geeknocent न्यूज। लीक्स के मुताबिक upcoming phone Google Pixel XL2 में हमें देखने को मिल सकता है bezel screen, but earlier leaks के मुताबिक इस डिवाइस में हमें डुअल रियर कैमरास मिलने वाले थे, बट अभी जो लीक्स निकल कर आई है इस हिसाब से डुअल रियर कैमरास नहीं देखने को मिलेंगे। साथ ही अगर स्पेसिफिकेशन की बात करें तो शायद ये फोन हमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 836 में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा इस डिवाइस में हमें मिल सकता है एंड्रॉइड ओ का स्पेसिफिकेशन, साथ ही 16 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। बट ये सारे स्पेसिफिकेशन लीक्स के मुताबिक आई हैं, तो जैसे ही फाइनल अपडेट्स आती है स्पेसिफिकेशन से रिलेटेड इस फोन के बारे में मैं आपको अपडेट करते रहूंगा। मोटोरोला के अपकमिंग फोन Moto X4 में हमें देखने को मिल सकते हैं dual rear camera, dual tone LED flashes के साथ। इसके अलावा लीक्स के मुताबिक इस फोन में हमें मिल सकती है 5.2 इंच की फुल एचडी डिस्प्ले और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 660 का चिपसेट। बात करें अगर रैम की तो यहाँ हमें देखने को मिल सकता है फोर जीबी का रैम। इसके अलावा ये फोन हमें थर्टी टू जीबी और sixty four GB internal storage variants में मिल सकते हैं। बैटरी के मामले में हो सकती है हमें यहाँ देखने को मिल जाए थर्टी एट हंड्रेड एम एच की एक बैटरी। ये सारे स्पेसिफिकेशंस लीक्स के मुताबिक आई हैं, पर जैसे ही फाइनल स्पेसिफिकेशंस आती है मैं आपको अपडेट करते रहूंगा। सोनी की upcoming phone Sony Xperia XZ1 में हमें देखने को मिल सकता है अपकमिंग लेटेस्ट एंड्रॉइड 8.0। इसके अलावा 19 मेगापिक्सल का रियर कैमरा। बात करें अगर अदर स्पेसिफिकेशंस की तो यहाँ में हो सकता है देखने को मिल जाए 5.1 इंच का full HD display, Adreno 540 GPU और सिक्सटी फोर जीबी की इंटरनल स्टोरेज। प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 835 का चिपसेट फोर जीबी रैम के साथ। LG की अपकमिंग फोन LG V30 में हमें देखने को मिल सकता है डुअल रियर कैमरा और पीछे हमें देखने को मिल सकता है ग्लास फिनिशिंग। इसके अलावा माना यह भी जा रहा है कि इस डिवाइस में हमें देखने को मिल सकता है एटीन इस टू नाइन रेशियो का स्क्रीन, जहां हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस डिवाइस में हो सकता है हमें बेजललेस स्क्रीन देखने को मिल सकता है। साथ ही इस डिवाइस में हमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 835 का चिपसेट, थर्टी टू हंड्रेड एम एच की battery, thirty two GB, sixty four GB, one twenty eight GB, three variants of phone हमें देखने को मिल सकते हैं इस डिवाइस के लिए। फाइनली Xiaomi अपना latest phablet device Xiaomi Mi Note 3 launch करने जा रहा है और जो एक्सपेक्टेड स्पेसिफिकेशन है इस डिवाइस के वो है Qualcomm Snapdragon 835 chipset, six GB RAM और एंड्रॉइड 7.1 नूगट का सपोर्ट। बट और जो स्पेसिफिकेशन है जैसे कि हमें Xiaomi Mi Note 2 में देखने को मिला था, हो सकता है कि उससे कुछ बेटर स्पेसिफिकेशन हमें यहाँ देखने को मिल जाए। सो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर न्यूज अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार आप हमारे वीडियोस को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अपने अगले टेक न्यूज या एक फोन रिव्यू या एक बेस्ट अंडर वीडियो के साथ। And till then love your geek.